So hello guys, welcome back to my YouTube channel Trade with Alok. आपको थंबनेल देख के तो पता ही चल ही गया होगा मैं इस वीडियो में क्या डिस्कस करने वाला हूँ। देखिए मेनली मैं मैंने इस टॉपिक को इसलिए लाया क्योंकि देखो बहुत लोगों को क्या, क्या लगता है कि ना कि वो दस हज़ार रुपये लगा के एक फुल टाइम trading कर सकते हैं या फिर बीस हज़ार रुपये लगा के फुल टाइम trading कर सकते हैं। देखिए ऐसा नहीं है। अगर आप अगर आप ऐसा सोच रहे हो कि दस हज़ार रुपये लगा के या फिर बीस हज़ार रुपये लगा के आप फुल टाइम trading कर सकते हो या फुल टाइम trader बन सकते हो, तो मतलब कि आप माल फूक के आ रहे हो या फिर कोई प्रीमियम क्वालिटी का गांजा फूका है आपने, ठीक है। सस्ते नशे सस्ते नशे करना छोड़ दो, ठीक है भाई, यहाँ सस्ता नशा मत करो, ठीक है। ये कि दस हज़ार बीस हज़ार तीस हज़ार में कोई trading फुल टाइम trading नहीं होता है, ठीक है। दस हज़ार बीस हज़ार से तीस हज़ार देखिए मिनिमम अगर आपको stockmarket से पैसा कमाना है कमाना है तो देखिए फ्रैंकली स्पीकिंग इसमें कुछ नहीं है। मैं देखिए मेरा भी तीस हज़ार रुपये यहाँ पे, मैं भी यहाँ पे कमाने के लिए नहीं आया stockmarket से कि मैं बहुत सारा पैसा कमा लूँगा, नहीं, मेरा ये सब व्यू है ही नहीं। सिंपल सी बात है, सिंपल सी बात है कि अगर आपको stockmarket से पैसा कमाना है तो मिनिमम आपको trading में ऑप्शंस में तो एक लाख रुपए या फिर वन पॉइंट फाइव, ठीक है, वन पॉइंट फाइव लाख, एक लाख पचास हज़ार रुपये ये आपके लिए बेस्ट होता है। इतना कैपिटल तो आपको चाहिए डेली टू थाउजेंड से फाइव थाउजेंड तक अर्न करने के लिए, इतना आपको कैपिटल चाहिए। क्योंकि देखिए अगर क्या होता है ना कि आप मान लो कि आप हंड्रेड क्वांटिटी ले रहे हो, ठीक है, तो वहाँ पे क्या होता है मंडे फ्राइडे को आपको कम से कम फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ लग जाएगा, चार लॉट में कम से कम पचास हज़ार रुपये लग जाएगा, चालीस से पचास हज़ार रुपये लग जाएगा। तो आपके पास एक्स्ट्रा चालीस से पचास हज़ार और होना चाहिए अकाउंट में उस Trade को मैनेज करने के लिए, क्योंकि आप कभी एवरेजिंग करोगे तो कभी पोजीशन काटोगे तो कभी ज़्यादा लॉस हो जाएगा। तो फिर उस कंडीशन में क्या है ना आपके पास ऐसा नहीं होना चाहिए कि बस आप कंगाल हो गए, ये चल गया तो मतलब खत्म, दस परसेंट या दस परसेंट का एसएल हिट हो गया तो मेरा खत्म, नहीं, ऐसा नहीं है, इस दिन एसएल भी हिट होगा तो उस डे के लिए हमेशा तैयार रहना ना। तो ये दस बीस हज़ार में आप फुल टाइम trader बन जाओगे ऐसा बिल्कुल नहीं। अगर आप ऐसा बोल रहे हो तो मतलब पक्का है कि आपको कोई ना कोई गांजा फूक के आओ, सस्ते नशे कर रहे हो, ठीक है, ऐसा एकदम नहीं है, माल फूक के trading नहीं करना है, ठीक है, नहीं तो सब कुछ हरा हरा दिखेगा, ठीक है। तो सिंपल सी बात है। देखिए अब मैं, हाँ मैं आपको ये बता देता हूँ कि एक small capital से छोटा छोटा पैसा बन सकता है, ठीक है। हाँ ऐसा नहीं है कि small capital से बड़ा कैपिटल नहीं बनाया जा सकता, बनाया जा सकता है, लेकिन आप अगर अपने प्रॉफिट को छोटा कर दो तब। देखिए मैं बताऊँ, ये सीरीज़ है, मैं आप लोगों के साथ स्टार्ट कर रहा हूँ थर्टी थाउजेंड के कैपिटल से, आप लोगों के सामने स्टार्ट किया मैंने थर्टी थाउजेंड के कैपिटल से, स्टिल मैं देखो लॉस में चल रहा हूँ, ठीक है। तो ऐसा नहीं है कि बहुत जल्दी छोटे कैपिटल से trading करना बहुत मुश्किल होता है, ठीक है, बहुत मुश्किल होता है छोटे trader जो छोटे कैपिटल से trading करते हैं ना, बहुत मुश्किल होता है। देखिए बहुत ज़्यादा आपको यहाँ पर डिसिप्लिन चाहिए, आप अपने एसएल को दो परसेंट से ज़्यादा नहीं रख सकते, दो से तीन परसेंट से ज़्यादा एसएल को नहीं रख सकते, आप ज़्यादा प्रॉफिट के लिए वेट नहीं कर सकते। आपको मिनिमम अगर दस परसेंट मिल रहा है, पाँच से दस परसेंट मिल रहा है तो तुरंत निकलो, ठीक है, क्योंकि मार्केट वहाँ से अगर तीन से चार पॉइंट भी हिल गया तो आपका गया। आप अगर एक लॉट से देखो, सिंपल सी बात है, देखो लॉजिक को समझो, लॉजिक को समझो, लॉजिक से काम करो, बेमतलब का अनलॉजिकल या इलॉजिकल कोई काम करना ही नहीं है। देखिए सिंपल सी बात, आप एक लॉट से ट्रेड कर रहे हो, एक लॉट में कितने क्वांटिटी होते हैं banknifty में? ट्वेंटी फाइव एक लॉट में निफ्टी में कितने क्वांटिटी होते हैं? पचास, ठीक है। अब ट्वेंटी फाइव क्वांटिटी में अपना टारगेट कितना रखोगे? बीस बीस पॉइंट का। बीस पॉइंट का टारगेट यानी कितना हो गया? पाँच सौ पचास रुपये ठीक है, लगभग पाँच सौ रुपये। अब देखो मान लो कि अगर आप ऐसा कर रहे हो तो फिर अब देखिए यहाँ पे अगर 20 पॉइंट आप रखोगे, निफ्टी में 20 पॉइंट इजीली नहीं मिलता तो आप यहाँ 10 पॉइंट रखो, तो यहाँ भी हो गया आपका 50, ठीक है। यहाँ पे आपका एसएल कितना हो जाएगा? मिनिमम 10 पॉइंट, तब आपका वन इस टू टू का रेशियो मेंटेन होगा, ठीक है। दस रुपये अगर दस का एसएल हिट हो गया तो बचा कितना? दो सौ पचास रुपये। यहाँ पे दो सौ पचास का आपका एसएल हिट हो गया, ठीक है। आप यहाँ कम से कम पाँच पॉइंट या पाँच से छः पॉइंट का एसएल रखोगे तो यहाँ भी आपका दो सौ पचास गया। तो यही तो सिंपल से ये लॉजिक को समझना है कि आपको पाँच सौ पाँच सौ प्रॉफिट हो रहा है तो वेल एंड गुड है, आप पोजीशन को काटो, क्योंकि आप एक लॉट से ट्रेड कर रहे हो, ये तो देखो एक लॉट एक लॉट से आप ट्रेड कर रहे हो, ठीक है। हाँ, अगर जैसे कि थर्सडे के दिन हो गया, ठीक है, जैसे कि थर्सडे हो गया या फिर आपका वेंसडे हो गया, ये दो दिन अपने लॉट को इंक्रीज कर सकते हो, सौ क्वांटिटी ले सकते हो, क्योंकि यहाँ पे प्रीमियम तो वही मतलब 150 से लेके 200 के रेंज में होता है, तो आप वहाँ पे 100 क्वांटिटी में खेल सकते हो, ठीक है। लेकिन apart from Monday, apart from Wednesday and Thursday आपको मिनिमम उसके बाद एक लॉट या फिर दो लॉट इससे ज़्यादा से आप ट्रेड नहीं कर सकते। तो जब लॉट छोटा होता है तो आपका प्रॉफिट भी तो छोटा होगा, क्वांटिटी छोटा है तो आपका एसएल भी छोटा होगा, तो सब कुछ वो आपको मेंटेन करने के चलना पड़ेगा, ठीक है। आप देखिए सिंपल सी बात, ऐसा नहीं है कि पच्चीस, देखिए आप ऐसा करिए कि पहले देखिए मेरा क्या एम है इस अकाउंट में, देखिए मैं भी अभी लर्निंग फेज में हूँ, ठीक है, ऐसा नहीं है कि मैं बहुत बड़ा trader हूँ, नहीं, मैं भी अभी लर्निंग फेज में हूँ, बहुत सारे स्ट्रैटेजीज को भी लाइव मार्केट में टेस्ट कर रहा हूँ। देखिए मैं बैक टेस्टिंग में बिलीव नहीं करता, मैं फ्रंट टेस्ट करता हूँ, ऐसा लगाता हूँ स्ट्रैटेजी। देखिए निफ्टी में आपने घनश्याम सर का नाम सुना होगा, घनश्याम सर का एक स्ट्रैटेजी है that is forty four F R, जो कि मैं निफ्टी में भी टेस्ट करने वाला हूँ, ठीक है, मंडे से। तो सिंपल सी बात है, मैं लाइव टेस्ट करूंगा, फ्रंट टेस्ट करूंगा, बैक टेस्ट में बिलीव नहीं करता। पैसा जाएगा जाएगा, कोई बात नहीं, बट मुझे लाइव सीखना है, तो लाइव सीखूंगा तभी मुझे बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। तो trading में क्या है कि अब पहले मैं अभी ये थर्टी थाउजेंड है ना, ये थर्टी थाउजेंड सिंपल सी बात है, ये मेरे लर्निंग के लिए, ठीक है, सिंपल सी बात है, यहाँ से मैं कोई अर्न, हाँ मेरा ये एम है कि at the end of the month ये थर्टी थाउजेंड मेरा अगर थर्टी थाउजेंड में क्लोज हुआ या फिर ग्रीन में, कितना भी ग्रीन में क्लोज हुआ, सौ रुपये ही ग्रीन में क्लोज हो गया, तो मैं one percent of the trader में हूँ। मैंने एक महीने में अपने कैपिटल को बचा लिया है, मैंने अपने कैपिटल को सेव कर लिया है, सिंपल सी बात है। अगर मुझे अर्न करना होगा मैं तुरंत एक लाख रुपए डालूंगा, मैं अर्न करना स्टार्ट कर दूंगा। बट मैं बहुत सारे स्ट्रैटेजीज को टेस्ट कर रहा हूँ, अगर आपको भी टेस्ट करना है तो आप बोलो, मैं उस पर लाइव वीडियो ही बनाऊंगा, उस पर एक सेपरेट वीडियो बनाऊंगा, कैसे टेस्ट करना है, क्या क्या सेटिंग्स होना चाहिए, सब कुछ मैं बताऊंगा। सिंपल सी बात है, अगर आपका small capital है तो डरना नहीं है, पैसा बनेगा, ठीक है। प्रॉफिट पे ज़्यादा फोकस नहीं करना है, अभी आप प्रोसेस पे फोकस करो। small capital है तो प्रोसेस पे फोकस करो, आपका स्मॉल प्रॉफिट होगा। छोटे छोटे स्टॉप लॉस लेना सीखो, ठीक है। एक थर्सडे का बहुत ही छोटे छोटे, बहुत छोटे छोटे एसएल रखो, ठीक है, छोटा एसएल रखो, छोटा टारगेट रखो, सिंपल सी बात है, आप ग्रो कर जाओगे, ठीक है। देखिए मार्केट में आप जितना दिन तक टिकोगे प्रॉफिट आपको उतना दिन तक मिलेगा, ठीक है। उतना देखिए किसी दिन होगा ना, तीस दिन में ना, तीस दिन में क्या होता है कि एक महीने में ट्वेंटी टू trading सेशंस होते हैं मैक्स टू मैक्स। अब उसके बाद उसमें क्या होता है ना कि मिनिमम दस से आठ या दस trading सेशन ही ठीक होते हैं, बाकी तो बेकार ही होते हैं। तो सिंपल सी बात है ना, वो आठ दस दिन आपको ट्रेड करना है। देखिए मैं फ्राइडे को ट्रेड ही नहीं करता। आप मेरा पोजीशन आपको मैं कल वाले वीडियो में देख, मैं दिखाया अपने पोजीशन को, वहाँ पे मैंने ट्रेड ही नहीं किया दिन भर, पर मार्केट को वॉच किया बट ट्रेड नहीं किया। सिंपल सी बात है, क्योंकि मेरा कैपिटल छोटा है तो छोटे कैपिटल से मैं अपने रिस्क को बहुत ज़्यादा एक्सपोज नहीं कर सकता, ठीक है। छोटा रिस्क रखना है, छोटे एसएल को लेना है, छोटे प्रॉफिट को लेना है, बस मार्केट में लंबे टाइम तक बने रहना है, प्रॉफिट जरूर से जरूर से जरूर बनेगा, ठीक है। पहले लर्निंग की फोकस कीजिए, फिर प्रॉफिट मिलता रहेगा। मेक श्योर आप मेरे वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए, कोई भी डाउट हो, रेलेवेंट डाउट हो, इररेलेवेंट डाउट नहीं लिखना है, रेलेवेंट डाउट है कमेंट बॉक्स में दीजिए, उस पर सेपरेट वीडियो ही बनाऊंगा मैं। I think मेरे वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए ओके बाय।